नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। Ideal portfolio की सीरीज़ हमने शुरू की है। यहाँ पर हम बात करेंगे अगर हमारे पास 25 से 35 लाख का कैपिटल होता है तो कौन से सेक्टर पे हमें फोकस करना चाहिए, कितना एलोकेशन करना चाहिए, कितने stocks होने चाहिए उस हमारे Portfolio में, उस सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Portfolio जैसे जैसे बड़ा होता जाता है तो उस आदमी को भी एक्सपीरियंस आता जाता है, मार्केट के उतार चढ़ाव को वो समझने लगता है, क्योंकि बिगिनर जो होते हैं वो छोटे कैपिटल से शुरू करते हैं। जैसे जैसे मार्केट में एक्सपीरियंस आता है, मार्केट से हमें रिटर्न्स मिलने मिलते हैं, तो वो मार्केट में और इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो उनकी रिस्क कैपेसिटी भी बढ़ जाती है, रिस्क को वो अच्छी तरह से मैनेज कर पाते हैं और साथ ही साथ अपने Portfolio में क्वालिटी स्मॉल कैप्स को भी जगह दे सकते हैं, जो कि आगे जाकर हमें मिड कैप या लार्ज कैप बन सकते हैं और हमें मल्टी बैगर रिटर्न्स बनाकर दे सकते हैं। सेक्टर्स की बात करें तो यहाँ पर FMCG sector, IT, consumption, BFSI, chemical, pharma, infra, auto, metal और वहाँ पर हमें फोकस करना चाहिए और पावर और रियल एस्टेट को अभी भी हमें यहाँ पर अवॉइड करेंगे तो ही बेहतर होगा। बेस्ट stocks की बात करें तो यहाँ पर मैंने एफएमसीजी सेक्टर से HUL, Nestle, Britannia, Dabur, ITC और कोलगेट को चुना है। हालांकि आईटीसी को काफ़ी लोग प्योर एफएमसीजी नहीं मानते, तो यहाँ पर इसे आप अवॉइड भी कर सकते हैं। आईटी सेक्टर से TCS, Infosys, HCL Tech, Wipro जैसी अच्छी कंपनियां हैं। कंजम्पशन की बात करें तो यहाँ पर बाटा, रिलैक्सो, टाइटन, वोल्टास और पेंट सेक्टर यानी कि एशियन पेंट्स हो गया, बर्जर पेंट्स हो गया, ये भी काफ़ी अच्छे stocks हैं, लेकिन रियल एस्टेट से काफ़ी ज़्यादा जुड़े हुए हैं, तो वहाँ पर संभल कर इन्वेस्ट करना चाहिए। साथ ही साथ बात करें बीएफएसआई सेक्टर के बारे में तो यहाँ पर पूरा का पूरा एचडीएफसी ग्रुप काफ़ी अच्छा है, कोटक बैंक काफ़ी अच्छा है, बजाज डुओ यानी कि बजाज फिनसर्व और फाइनेंस काफ़ी अच्छा है, मुथूट फाइनेंस भी काफ़ी क्वालिटी स्टॉक है। केमिकल सेक्टर की बात करें तो पिडिलाइट मोनोपोली वाला स्टॉक है, Aarti industry, SRF, Atul, Deepak nitrite, Vinati organic, साथ ही साथ नवीन फ्लोरिन जैसे कई अच्छे stocks भी हमें यहाँ पर दिखाई देते हैं। और अगर बात करें फार्मा सेक्टर के बारे में तो फाइजर, एबॉट, बायोकॉन, कैडिला, सिप्ला जैसी अच्छी कंपनीज भी दिखाई देती है। इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बात करें और एल एंड टी का नाम ना ऐसा हो नहीं सकता। साथ ही साथ सीमेंट में अल्ट्राटेक सीमेंट काफ़ी अच्छा है, एस्ट्रल और सुप्रीम भी काफ़ी अच्छा है। एस्ट्रल और सुप्रीम एक्चुअली प्लास्टिक इंडस्ट्री में काम करने वाली कंपनी है, ये पाइप्स बनाती है, वो एग्रीकल्चर में भी यूज़ होते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में भी यूज़ होते हैं, तो यहाँ पर हम इंफ्रास्ट्रक्चर में इसे ऐड कर सकते हैं। ऑटो इंडस्ट्री के बारे में बात करें तो ऑटो इंडस्ट्री में मारुति सुजुकी काफ़ी अच्छा स्टॉक है, बजाज ऑटो, हीरो मोटोकॉर्प ऐसी कंपनीज पर ही हमें फोकस रखना चाहिए। मेटल सेक्टर की बात करें तो यहाँ पर टाटा स्टील, हिंडाल्को, ग्रासिम जैसी कुछ अच्छी कंपनीज है जहाँ पर हम फोकस बनाए रख सकते हैं।
25 से 35 लाख के कैपिटल में 25 से 30 शेयर्स बहुत हो जाते हैं। वहाँ पर हमें अपना फोकस बनाए रखना चाहिए, उसे अच्छी तरह से हम एनालाइज कर पाएंगे, उसे अच्छी तरह से ट्रैक कर पाएंगे, उसके क्वार्टर के रिजल्ट्स आएंगे तो भी उसी तरह से हम फॉलो कर पाएंगे। साथ ही साथ कोई कमेंट्री आती है तो उसे अच्छी तरह से सुन पाएंगे। साथ ही साथ डाइवर्सिफिकेशन भी इसमें हो जाएगा और जब मार्केट में करेक्शन आता है, कभी भी गिरावट आती है, तो वहाँ पर एवरेजिंग करना भी बहुत ईजी हो जाता है। एलोकेशन के बारे में बात करें तो वो तो सेम ही रहने वाला है, चाहे आपका Portfolio पचास हज़ार का हो या पचास लाख का। तो यहाँ पर कभी भी एक सेक्टर में ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट करने से हमें बचना चाहिए, क्योंकि कभी भी हो सकता है एक ही सेक्टर पर बहुत ज़्यादा दबाव हमें देखने को मिल सकता है। जैसे कि पिछले दो सालों से, दो तीन सालों से ऑटो सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा तनाव बना हुआ है। साथ ही साथ कभी भी एक स्टॉक में ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट करने से बचना चाहिए। काफ़ी लोग मुझे कहते हैं रिलायंस एक डाइवर्सिफाइड कंपनी है, अलग अलग सेक्टर्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं, तो सारे पैसे क्यों ना रिलायंस में ही लगा दिए जाए। रिलायंस ऑफकोर्स अच्छी कंपनी है, लेकिन एक ही कंपनी में पूरे पैसे नहीं लगाने चाहिए। ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा का एलोकेशन भी हमें कभी भी एक ही कंपनी में नहीं करना चाहिए, क्योंकि सपोज कि रिलायंस का जियो तो काफ़ी अच्छा चल रहा है, लेकिन रिलायंस रिटेल में कोई छोटी सी प्रॉब्लम आ गई, उसके रिजल्ट्स काफ़ी डिसअपॉइंटिंग आए, डिसअपॉइंटिंग आ गए, तो उसके कारण भी हमें रिलायंस में गिरावट देखने को मिल सकती है। इसीलिए कभी भी एक ही स्टॉक में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। और साथ ही साथ कैश इन हैंड होना बहुत ही ज़रूरी है। मिनिमम थर्टी परसेंट के आसपास का कैश हमें रखना चाहिए, जो कि गिरावट में हमें काम आता है। यहाँ पर मैंने एक मॉडल Portfolio बनाया है जो कि थर्टी फाइव लैक्स का, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये सिर्फ और सिर्फ एक मॉडल Portfolio है। एग्जाम्पल में तौर पर आपको बताना चाहता हूं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इसे आप रेप्लिकेट करें और यही stocks को इसी एलोकेशन में अपने Portfolio में भी ऐड कर ले। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो एफ एम सी जी से मैंने एच यू एल और ब्रिटानिया को चुना है, वन लाख ईच का इन्वेस्टमेंट किया है, और I T sector से चुना है टी सी एस और एच सी एल टेक को, वन लाख ईच का मैंने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है। अगर बात करें यहाँ पर बी एफ एस आई सेक्टर के बारे में, तो मैंने वहाँ पर अच्छा खासा डाइवर्सिफिकेशन किया है। एच डी एफ सी बैंक को चुना है, कोटक बैंक को चुना है, बजाज फिनसर्व को चुना है, मुथूट फाइनेंस को चुना है और H D F C A M C को चुना है। वन लाख ईच का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है। यहाँ पर मैंने दो बैंक्स इसीलिए चुने क्योंकि कभी भी कोई बैंक में कोई प्रॉब्लम आ सकती है कि एन पी एस के इश्यू बढ़ सकते हैं, इसलिए दोनों दिग्गज बैंक यहाँ पर मैंने सिलेक्ट किए हैं। और साथ ही साथ बजाज फिनसर्व चूज करने का मेरा मोटिव ये है कि बजाज फिनसर्व में अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इनडायरेक्टली हम बजाज फाइनेंस में भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और साथ ही साथ बजाज की लाइफ इंश्योरेंस और जनरल इंश्योरेंस कंपनी में भी हम इन्वेस्ट करते हैं। मुथूट फाइनेंस इसलिए मैंने चुना है क्योंकि गोल्ड लोन बांटने वाली कंपनी है, कंपैरेटिवली ये सेफ कंपनी होती है और H D F C A M C asset management company है, तो आगे जाकर इसका फ्यूचर काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। फार्मा सेक्टर से मैंने चुना है फाइजर को और बायोकॉन को, वन लाख ईच का मैंने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है। और केमिकल सेक्टर से एस आर एफ और पिडिलाइट को चुना है, वन लाख ईच का यहाँ पर भी इन्वेस्टमेंट किया है। अगर बात करें यहाँ पर कंजम्पशन सेक्टर के बारे में तो एशियन पेंट्स को चुना है, वन लाख का इन्वेस्टमेंट, टाइटन, रिलैक्स और वोल्टास को चुना है, वन लाख ईच का यहाँ पर भी इन्वेस्टमेंट किया है।
अगर बात करें यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में तो एल एन टी और एस्ट्रल को चुना है, 1 लाख ईच का इन्वेस्टमेंट किया है। रिलायंस को चुना है मिसलेनियस से 2 लाख ईच का इन्वेस्टमेंट किया है और रिटेल सेक्टर से डीमार्ट को चुना है, 1 लाख ईच का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है। अगर बात करें यहाँ पर ऑटो सेक्टर के बारे में तो मारुति सुजुकी को चुना है और बजाज ऑटो को चुना है, 1 लाख ईच का इन्वेस्टमेंट किया है। दोनों ही अपने सेक्टर में मार्केट लीडर हैं। अगर बात करें मेटल सेक्टर के बारे में तो टाटा स्टील और हिंडाल्को को चुना है, 50,000 ईच का ही इन्वेस्टमेंट किया है। यहाँ पर मैंने कंपेरेटिवली कम इन्वेस्टमेंट किया है क्योंकि आपको पता ही होगा कॉमोडिटी वाले stocks है, यहाँ पर लॉन्ग टर्म ग्रोथ देखने को नहीं मिलती। अगर आप टाटा स्टील का ऑल टाइम चार्ट लगाएंगे जहां पर एक कैंडल 1 मंथ को रिप्रेजेंट करेगा तो आपको पता चलेगा उसमें सिर्फ ऐसी ही मूवमेंट हमें दिखाई दे रही है पिछले काफ़ी सालों से। तो एक ही रेंज में ये ट्रेड करते हैं, तो जब भी आपको नीचे के प्राइस पर मिलते हैं वहां पर ले लेना चाहिए और ऊपर के प्राइस पर बेच देना चाहिए। यहाँ पर थोड़ा फिर भी रिस्क रहता है, वॉलेटाइल स्टॉक रहते हैं, इसलिए यहाँ पर कंपेरेटिवली कम इन्वेस्टमेंट किया है। यहाँ पर काफ़ी लोग मुझे बता रहे हैं कि जब मैं मॉडल Portfolio बता रहा हूँ तो वहाँ पर बाइंग प्राइस भी लिखा दूँ कि जब कौन से प्राइस पर हमें इसमें बाइंग करनी चाहिए। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जब भी कोई अच्छा स्टॉक बाइंग प्राइस पर आएगा तो मैं अलग से वीडियो बनाकर ज़रूर बताऊंगा। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं मॉडल Portfolio बना रहा हूँ। जब भी कोई अच्छा स्टॉक बाइंग प्राइस पर आएगा तो मैं उस पर वीडियो बनाकर ज़रूर दिखाऊंगा। और यहाँ पर आ गया है cash in hand. Cash in hand होना बहुत ही ज़रूरी है। तो मेरे हिसाब से जिसके पास 35 लाख का कैपिटल है वो 10 लाख अपने हाथ में रख सकते हैं। कभी भी मार्केट में करेक्शन देखने को मिले, गिरावट देखने को मिले, तो जो stocks पहले से लिए हुए हैं वहाँ पर फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks में एवरेज कर सकते हैं और अपनी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। जैसे जैसे कैपिटल बढ़ता जाता है, आपका Portfolio का साइज बढ़ता जाता है, तो वहाँ पर रिस्क कैपेसिटी भी बढ़ती जाती है। तो हीरो या जीरो वाला कामकाज वो लोग कर सकते हैं जिसके पास अच्छा खासा कैपिटल है। पेनी stocks में जिन्हें इन्वेस्ट करना पसंद आता है, operator stocks, news based stocks में जिन्हें इन्वेस्ट करना पसंद आता है, वो एक स्ट्रैटेजी लगाकर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कभी भी अपने कैपिटल का 5% से ज़्यादा का हमें इसमें एलोकेट नहीं करना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही रिस्की stocks होते हैं। ऊपर जाने को तो ये जा सकते हैं, लेकिन जब नीचे आते हैं तो भी लोअर सर्किट देखने को मिलती है और हमें निकलने का मौका भी नहीं मिलता है। और किसी एक ही पेनी स्टॉक में पूरा इन्वेस्टमेंट करने से बचना चाहिए। अलग-अलग stocks आप ले सकते हैं, नीचे के प्राइस पर मिलता है तो ही लीजिए, काफ़ी भाग चुका है तो उसे अवॉइड करना चाहिए। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट टारगेट फिक्स होना चाहिए। जब ये अपर सर्किट लगती जाती है तो हमें मज़ा आता है, अभी प्रॉफिट आ रही है, प्रॉफिट आ रही है, लेकिन जब पहली लोअर सर्किट लगती है तब हमें लगता है कि कल ही इसमें प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए था। इसलिए अपने टारगेट को फिक्स कीजिए कि जब भी 30%, 50%, 70%, 80%, 100% जो भी आपका टारगेट है उतने रिटर्न्स मुझे मिल गए तो सेटिस्फैक्शन रखना बहुत ही ज़रूरी है और वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करके हमें निकलना चाहिए, ऐसा मेरी राय रहेगी। यहाँ पर हमने ये भी बात की थी जिनका कैपिटल बढ़ता जाता है वो थोड़ा रिस्क और भी ले सकते हैं, तो यहाँ पर क्वालिटी स्मॉल कैप्स को भी ऐड करने के बारे में सोच सकते हैं। मैं जनरली स्मॉल कैप्स आपको रेकमेंड नहीं करता क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल होते हैं, उसमें कभी भी हमें ऑपरेटर बेस्ड मूवमेंट देखने को मिल जाती है, इसलिए जनरली छोटे Portfolios को अवॉइड करने को कहता हूँ। लेकिन कुछ ऐसे एमर्जिंग सेक्टर है जैसे कि ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म हो गया या फिर ऑनलाइन बेस्ड बिजनेस होता था, वो सारे अभी एमर्जिंग हो सकते हैं, आगे जाकर हमें वहाँ पर ग्रोथ देखने को मिल सकती है। तो ऐसे stocks को आप अपने Portfolio में जगह दे सकते हैं अगर आपकी रिस्क कैपेसिटी अच्छी है। जैसे कि एफले काफ़ी अच्छा स्टॉक है, ये तो एक छोटे Portfolio में भी सूट करता है, तो यहाँ पर आप थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। या फिर कौन से भी सेक्टर का कोई भी एक छोटा जो स्मॉल कैप होता है जो कि अच्छी तरह से बिजनेस कर रहा है, डेट फ्री कंपनी है, अच्छे से बिजनेस को ऑपरेट कर पा रहा है, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, जैसे कि रोजरी बायोटेक एक स्मॉल कैप कंपनी है लेकिन अच्छी कंपनी है, उसका कस्टमर बेस अच्छा है, प्रोडक्ट Portfolio अच्छा है, अच्छी तरह से काम कर रही है, उसका जो प्रॉफिट जनरेट हो रहा है वो भी काफ़ी अच्छी कंपनी है, ग्रोथ अच्छा देखने को मिल रहा है, तो वहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। जहाँ पर वो स्मॉल कैप कंपनी हमें लार्ज कैप या मिड कैप देखने को मिल सकती है, तो वहाँ पर मल्टी बैगर रिटर्न्स हमें बनते हुए नजर आ सकते हैं। लेकिन ये तो सिर्फ हो गया एक सिक्के का एक पहलू, लेकिन दूसरा पहलू ये भी है कि जनरली सारे के सारे स्मॉल कैप कंपनी नीचे जाते हुए ही नजर आती है, या तो उसमें ऑपरेटर बेस्ड मूवमेंट देखने को मिलती है, ऊपर जाता है स्टॉक वापस वापस हमें नीचे आता हुआ नजर आता है। इसलिए सोच समझकर थोड़ा सा ही रिस्क लीजिए और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोचना चाहिए, ऐसी मेरी राय रहेगी, बाकी डिसीजन आपका है। तो अगर आपको ये Ideal Portfolio वाला सीरीज पसंद आता है तो लोगों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए कि मैं आपके लिए ऐसा ही अच्छा कंटेंट बनाता रहूँ।